पिछली बार बीस में तीन जगह ही लाठी से पिटाए थे लोग। इस बार चुनाव में गुंडागर्दी करेंगे तो तीन सौ बूथ पर ये पिटाएंगे लाठी से, याद रखना है। राष्ट्रीय जनता दल के कई जगह पे कार्यकर्ताओं का रास्ता रोकना, गाड़ियां छेकना, गांव में धमकी देना, ऐसे दर्जनों घटनाएं जो करने के लिए अति उत्साह में लोग हैं, इस बात को ठीक से याद रख लें। सुधा चुनाव केवल एक साल के लिए है, कौन जीतेगा कौन हारेगा मैं नहीं जानता, लेकिन सुधाकर सिंह यहां पांच साल रहेंगे, मुझसे टकराना होगा, इस बात को याद रखना है।
बिहार के चार सीट पे उपचुनाव हो रहा है, जिसको लेकर के तमाम नेता अपने अपने तरीका से दम भर रहे हैं और अपने अपने तरीका से चुनाव प्रचार कर रहे हैं। बिहार के सी एम नीतीश कुमार भी दो जनसभा को संबोधित करने के लिए आज निकले हुए हैं, तरारी और रामगढ़। लेकिन देखिए, पिछले दिन रामगढ़ में चुनाव प्रचार करते वक्त जनसभा को संबोधित कर रहे थे आर जे डी के सांसद हैं और बक्सर से हैं सुधाकर सिंह, वो बड़ा बयान दे दिए हैं और जिसके बयान से बवाल सा मच गया है। सबसे पहले आर जे डी के सांसद सुधाकर सिंह के उस बयान को सुनिए जिसमें वो कह रहे हैं कि लाठी डंडे से हम पिटवाएंगे।
पहले पर्व खुशियां लाता था और आज के जमाने में पर्व तनाव लाते हैं कि समाज में कहीं दंगा फसाद न हो जाए। पूरा प्रशासन चौकस रहता है और ऐसे लोग खासतौर से जब चुनाव का वक्त होता है तो दंगे फसाद के रूप में उतारू रहते हैं। इतना ही नहीं, चुनाव चार दिन पांच दिन बचा है, जिस हालत में रामगढ़ का उपचुनाव में तनाव पैदा करने के लिए बहुजन समाज पार्टी और भारतीय जनता पार्टी के लोग सड़कों पर गुंडागर्दी के गुंडागर्दी के पर उतारू हैं। राष्ट्रीय जनता दल के कई जगह पे कार्यकर्ताओं का रास्ता रोकना, गाड़ियां छेकना, गांव में धमकी देना, ऐसे दर्जनों घटनाएं जो करने के लिए अति उत्साह में लोग हैं, इस बात को ठीक से याद रख लें। सुधा चुनाव केवल एक साल के लिए है, कौन जीतेगा कौन हारेगा मैं नहीं जानता, लेकिन सुधाकर सिंह यहां पांच साल रहेंगे, मुझसे टकराना होगा, इस बात को याद रखना है। और विधायक सांसद के सामने होता कुछ नहीं, इस भी बात को याद रखें। बन जाने के बाद भी ऐसे लोगों का घुटनों पे लाना मुझे अच्छी तरह से मालूम है, ऐसे गुंडों को सीधा करना। और पिछली बार वाली गलती नहीं करेंगे, बीस वाली बीस वाली गलती नहीं करेंगे। पिछली बार बीस में तीन जगह ही लाठी से पिटाए थे लोग, इस बार चुनाव में गुंडागर्दी करेंगे तो तीन सौ बूथ पर ये पिटाएंगे लाठी से, याद रखना है।
जो समझ रहे हैं कि धमकी देकर के डरा देंगे राष्ट्रीय जनता दल के कार्यकर्ताओं को, मतदाताओं को, ऐसे लोग बहुत भ्रम में और मुगालते में हैं। और कभी कभी कहते भी हैं कि सब गांव देहात में जब वोट मांगने जाते हैं तो क्या कहते हैं सब, काम तो सब ठीक है करते हैं, थोड़ा गर्म मिजाज के। तो गर्म मिजाज कब होता है? जब हमारे लोग को धमकी दिया जाएगा और हाथ छोड़ा जाएगा तो जरूर कभी कभी मेरा मिजाज मेरा भी गर्म हो जाता है। और ये तलख और मिजाज किसी के चेहरे के चलते नहीं। लोग ये सोचते होंगे कि मैं गांव रामगढ़ में और कैमूर में ही मेरा मिजाज तलख रहता है गर्म, ऐसा बात नहीं। आप देखे होंगे कि आपके हितों की लड़ाई जब चल रही थी और मैं बिहार में कृषि मंत्री था, तो राज्य के मुख्यमंत्री के सामने भी तनने का काम किया था, झुकने का काम नहीं किया था। इस बात को याद रखिएगा। ये झुकने वाली दूसरी नस्ल होगी। ये हम लोगों ने जो आप लोगों ने चुना है, जिस काम के लिए चुना है, उसके लिए अगर हमको शहीद भी होना पड़ा तो हम पीछे हटने वाले लोग नहीं।
तो आपने सुना कैसे जो है सुधाकर सिंह ये कहते हुए नजर आ रहे हैं कि तीन सौ बूथों पर BJP और बीएसपी के लोग इधर उधर किए तो डंडे रखेंगे और पिटवाएंगे भी। कमलेश कुमार, Live Bihar, पटना।